Hello guys, welcome back to my channel Abroad Jobs Guide. Guys, in this video I will talk about 5 most important question in waiter और waitress interview. Guys, आप सारा बहुत सारा लोग हो जो waiter के लिए waitress के लिए ट्राई कर रहे हो और आपका इंटरव्यू नज़दीक है, तो इस वीडियो आप लोगों के लिए है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए ऐसी कुछ क्वेश्चन के बारे में बताऊंगा जो हमेशा एज ए waiter waitress के इंटरव्यू के लिए आप जा रहे हो 100% आपका सिलेक्शन होगा। तो गाइज, अगर आप लोग मेरे चैनल पे न्यू हो, सबसे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और प्रेस the bell icon. उसके बाद अगर वीडियो अच्छा लगे तो शेयर करो दोस्तों के साथ और कमेंट ज़रूर करना। सबसे पहले जो क्वेश्चन आता है वो है tell me about yourself. अगर आप एक waiter और waitress के लिए जा रहे हो तो सबसे पहले आपको tell me about yourself के प्रिपेयर रहना पड़ेगा, क्योंकि ये क्वेश्चन आपको 100% इंटरव्यू में पूछेगा। Tell me about yourself क्यों पूछता है ये क्वेश्चन? क्योंकि ये एक ऐसी कला है जो आपके अंदर है, जो आपको बोलना पड़ेगा, आपको इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा, तो इंटरव्यूअर के सामने आपका इंप्रेशन अच्छा होगा। तो आपको क्या क्या चीज़ मेंशन करना पड़ेगा अगर आप tell me about yourself का answer दे रहे हो, वो मैं मेंशन कर रहा हूँ आई के करके। सबसे पहले आपको बोलना पड़ेगा आपका नाम, उसके बाद एज, आपका क्वालिफिकेशन, आपका एक्सपीरियंस, आपका हॉबी और आपका जो स्ट्रॉन्गेस्ट पॉइंट है, मतलब आप किस तरह से स्ट्रांग हो, वो भी इंटरव्यूअर को बोलना पड़ेगा, और आपका वीकेस्ट पॉइंट भी एक लाइन के अंदर बोलना पड़ेगा। ये है tell me about yourself का गुड answer, क्योंकि एक इंटरव्यूअर जब आपको देख रहा है, अगर आप tell me about yourself का जो answer है अच्छी तरह से दे दिया ना, तो आपका सिलेक्शन 90% हो जाता है। क्योंकि एक जो इंप्रेशन होता है ना, वो फर्स्ट इंप्रेशन लास्ट इंप्रेशन होता है, आप लोगों को पता है गाइस। तो आपको ऐसे रिप्लाई करना है जो इंटरव्यूअर के सामने आपका इंप्रेशन अच्छा हो। देखो गाइस, आपको ये क्यों बोलना है एक स्ट्रॉन्गेस्ट पॉइंट और वीकेस्ट पॉइंट। एक waiter के लिए आप इंटरव्यू के लिए जा रहे हो तो आपके अंदर ऐसी कौन हॉनर है जो उसके हिसाब से आपको कंपनी सिलेक्ट करेगा। एक कंपनी में आप जा रहे हो तो आपको दिखाना पड़ेगा उस कंपनी में आपका फायदा है, अगर आपको सिलेक्ट करे उस वजह से कंपनी को कुछ फायदा हो सकता है। तो ये चीज आपको मेंशन करना पड़ेगा, ऐसा कुछ आपको बोलना पड़ेगा जो इंटरव्यूअर का लगे अगर आपको सिलेक्ट करे तो कंपनी का कुछ फायदा है। तो ऐसे आपको प्रिटेंड करना है गाइस। अगर आप एक अच्छी waiter हो, अच्छी waitress बनना चाहते हो, तो सबसे अच्छा है आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी समझना, वो आपको दिखाना पड़ेगा वो इंटरव्यूअर को। ये चीज़ आपको मेंशन करना पड़ेगा अगर आप tell me about yourself बोल रहे हो। उसके बाद जो पॉइंट आता है, जो क्वेश्चन हमेशा इंटरव्यू में पूछता है अगर आप waiter के लिए जाते हो, how do you handle a angry customer. एक waiter अगर आप किधर भी काम कर रहे हो तो बहुत सारा एंग्री कस्टमर से आपको डील करना पड़ता है। बहुत सारा कस्टमर ऐसा है बहुत गुस्सा है, उस टाइम पे आप कैसे उससे फेस करोगे, कैसे उसको डील करोगे, ये बहुत एक इंपॉर्टेंट चीज़ है अगर आप waiter और waitress के लिए जा रहे हो। क्योंकि बहुत सारा क्या होता है मालूम है, जब कोई भी खाना थोड़ा बहुत मुश्किल हो गया, मतलब खाना में कोई दिक्कत है, प्रॉब्लम है, तो ये बनाया कौन, शेफ लोग बनाया, लेकिन वो लोग तो अंदर है, फेस कौन करेगा? आप करोगे। तो आपके ऊपर मुसीबत आने वाला है, वो मुसीबत को आप कैसे फेस करोगे वो आपके रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो वो एंग्रीनेस को आप कैसे हैंडल करोगे, इसलिए इंटरव्यूअर आपको ये क्वेश्चन पूछता है, कैसे आप हैंडल करोगे, तो ये आपको जानना पड़ेगा। तो आपका रिप्लाई कैसे होगा, आप कैसे रिप्लाई करोगे इसका, आपको कैसे रिप्लाई करना है, आपको एक स्माइल फेस रखना है। एक स्माइल फेस के साथ आपको जो एंग्री कस्टमर है जो बोल रहा है वो अच्छे से सुनना पड़ेगा आपका बात। पहले क्या बोल रहा है, वो क्या बोल रहा है, वो आपको अच्छे से सुनना पड़ेगा। उसके बाद आपको ऐसे रिप्लाई करना है पोलाइटली, एक स्माइल के साथ, सॉरी सर, ऐसे करके आपको प्रिटेंड करना है, ऐसे करके आपको इंटरव्यूअर को बोलना है। तो इसके हिसाब से आपका सिलेक्शन होगा, क्योंकि ये आपका जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी के अंदर पड़ रहा है, एक जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी है waiter का। और भी बहुत सारा पॉइंट होता है गाइस एक waiter के लिए आप waitress के लिए जा रहे हो।
Next question guys, why do you want to become a waiter? क्यों आप waiter बनना चाहते हो? This is the most common question अगर आप waiter के लिए जा रहे हो तो। ये क्वेश्चन का answer ऐसे होगा guys, it gives chance to prove interpersonal skill. Every customer is different, so have to deal with each one according to their behavior. It gives a lot of satisfaction by serving, getting feedback from customer. It is a chance to present yourself and gives chance to develop in career.
Last question, what experience do you have, मतलब आपका एक्सपीरियंस क्या है ये पूछ सकता है। तो आपको ऐसे प्रिटेंड करना है, I have experience working in another restaurant, I worked busy shift and I am used to serving large parties. From my experience I feel comfortable to talking to customer. देखो गाइस, अगर आप एक waiter के लिए सोच रहे हो, एक इंटरव्यू के लिए, तो आपके अंदर थोड़ा बहुत कस्टमर से बात करने के स्किल होना चाहिए। तो ऐसे आपको answer देना है। तो गाइस, अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो please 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 subscribe my channel, क्योंकि आप लोगों को पता है आप लोगों का भाई हमेशा अब्रॉड के लिए, अब्रॉड जॉब्स के लिए वीडियो लेके आते हैं। तो please subscribe abroad jobs guide.